आज हम बनाएँगे आंवले का खट्टा मीठा गुड़ वाला अचार। ये अचार खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये आयरन और विटामिन सी से भरपूर होता है। इस अचार के बनाने के लिए यहाँ मैंने गुड़ का यूज़ किया है, आप चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। ये अचार सभी को बहुत ही पसंद आएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनता है और बिना धूप के ही अचार बनकर तैयार हो जाता है। चलिए है वीडियो की तरफ़, यहाँ खट्टा मीठा अचार बनाना शुरू करते हैं। यहाँ हमने पाँच सौ ग्राम आंवले लिए थे। आंवले हमारे सड़े गले नहीं होने चाहिए। अगर आंवले हमारे खराब होते हैं तो अचार जल्दी खराब हो जाता है। आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे हमने आंवलों को अच्छे से तीन चार पानी में धो लिया था, गुनगुने पानी में। नमक डाल के हमेशा धोया करिए। तो यहाँ हमने अच्छी तरह से धोकर रख लिया है। अब यहाँ पे हमने कढ़ाई रखी है, एक रिंग रख दिया है और इसमें जितने भी हमारे आंवले थे इनको रख देंगे। गैस की फ्लेम को हम हाई रखेंगे, 10 से 12 मिनट के लिए पकाएँगे। बस हमें आंवले को इतना पकाना है, कच्चा नहीं रहना चाहिए, ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। आंवला पकने के बाद अच्छे से पीस हो जाए, बस हमें इतना ही पकाएँगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं आंवले इस तरह से मैंने तैयार करे हैं। आंवले को निकाल के हमने प्लेट में रख लिया है। सभी आंवलों को हम ठंडा कर लेंगे। इधर हम अचार के मसाला बनाएँगे। इधर हमने एक पैन लिया है। यहाँ पे तीन बड़े चम्मच हमने सौंफ के लिए हैं। सौंफ डालना बहुत ही ज़रूरी है, इससे इसमें टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। यहाँ पे 20 से 22 दाने हमने काली मिर्च के लिए हैं। दस सात आठ हमने यहाँ लौंग लिए है। एक छोटा चम्मच जीरा लिया है। चौथाई टीस्पून हमने मेथी दाना लिया है। अब गैस को हम ऑन करेंगे और हल्की आंच पे इसे भून लेंगे। मसाले को हमें बस इतना ही भूनना है, इनकी नमी खत्म हो जाए, मसालों को कलर चेंज नहीं करना है। यहाँ मसाले भून चुके हैं, गैस को बंद कर देते हैं और उन्हें ठंडा करने के लिए रख देते हैं। अगर दोस्तों आपको आंवले की रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सपोर्ट करें और साथ में बेल बटन है उसे भी ज़रूर दबाइएगा। इधर हमारा मसाला ठंडा हो चुका है और आंवले भी ठंडे हो गए हैं। यहाँ पे हम आंवलों को इस तरह से काट लेते हैं, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। यहाँ पे छोटे बड़े पीस आप कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हमारा मसाला ठंडा था इसको मैंने पीस लिया है। बिल्कुल बारीक पीसना है, इस तरह से ही तैयार होना चाहिए। गैस पे हमने कढ़ाई रखी है, यहाँ पे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है, एक टीस्पून यहाँ पे हमने सौंफ डाली है और चौथाई टीस्पून यहाँ पे हम कलौंजी के दाने डालेंगे। इन दोनों चीजों के डालने से अचार में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, इसे ज़रूर डालिएगा। और यहाँ पे दो पिंच हमने हींग डाली है और हल्के से इनको भून लेंगे। अब यहाँ पे जो हमने आंवले उबाल के रखे थे इन्हें डाल देंगे। साथ में हमने आधा चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला है, एक चम्मच मिर्च पाउडर डाला है, एक चम्मच काला नमक डाला है, आधा चम्मच यहाँ पे मैं सफ़ेद नमक डाल रही हूँ। मसाले अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने 400 ग्राम गुड़ लिया है क्योंकि आंवले हमारे 500 ग्राम थे। अच्छे से इन्हें डाल देंगे, गुड़ को पिघलाएँगे और इसको चलाते रहेंगे।
आप गुड़ की जगह चीनी भी डाल सकते हैं। अगर आप गुड़ डाल के बनाएँगे तो इसमें आयरन की मात्रा भी ज़्यादा होती है और ये हमारे ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में रखता है। तो यहाँ आप गुड़ का ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अब यहाँ पे हमने जो पिसा हुआ मसाला था इसे भी डाल देंगे। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि आंवले हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहते हैं। आप आंवले का अचार कभी भी रखें, कांच के जार में रखें, प्लास्टिक के डिब्बे में कभी भी नहीं रखना चाहिए। इससे इसमें नमी और बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। जिस डिब्बे में भी रखें वो सूखा होना चाहिए, इसमें गीला चम्मच बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब जब अचार निकालते हैं तो बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए कि हमारे हाथ गीले नहीं होने चाहिए। इससे हमारा अचार बहुत जल्दी खराब हो जाता है और इस अचार को आपको धूप में भी रखने की कभी ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही कई सालों तक खराब नहीं होता। आप इसे देख रहे होंगे गुड़ हमारा अच्छे से पिघल चुका है और गुड़ के पिघलने के बाद हमें पाँच मिनट के लिए अच्छे से पकाना है। और यहाँ पे हमने मीडियम गैस कर रखी है बीच बीच में हाई फ्लेम भी कर लिया था। तो यहाँ पे गुड़ हमारा थोड़ा गाढ़ा हो चुका है और आप देख सकते हैं आंवले का खट्टा मीठा अचार बनके तैयार हो चुका है। यहाँ मैं गैस को बंद कर देती हूँ, क्योंकि हम ज़्यादा पका लेंगे। तो रखने के बाद ये ठंडा होने के बाद बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, इसलिए थोड़ा इसमें रेशा छोड़ना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ अचार बनके तैयार है, गैस को मैंने यहाँ बंद कर दिया है। अब यहाँ पे ठंडा होने के बाद आप एक जार में रखिएगा, उसके बाद ही यूज़ कीजिएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा।